नमस्कार सभी दोस्तों को दोस्तों भैस सीजान में पूंचे हैं जो कि मौःणा मेरठ काफी नभी गाओं है इस गाओं के कटड़े हैं हमारे चेतर में चेतर यह जो कटड़ा है चेह दांत है जो्ट्ल यह कभी का राजिस्थान का पहुए हुआ कि दोस्तों देख सकते हैं काफी बारीक है और काफी अदा के साथ हमें काड़ा बिल्कुल तयार खड़ा है तो मारें अच्छा मतलब यो अदा है इस तेरे की सुए दोस्तों अभी मील चलने से पहले काफी भाग दोड़ हो रही है इनकटड़ों की काफी अच्छी जो है दोड़ लगाता है यह यह देख सकते हैं काफी अच्छे इसके पैर हैं काफी बहतरी इन पसू है तो आज ओभी यह इसके पास में तो भी अपना थोड़ा नाम परिच्छे हो जा चेतर का नाम जी जिला मेरत तहसील मावाना अच्छा नाम मेरा लक्ष है खत्री अच्छा तो भी यह जो कटड़ा है आपके पास में कितने टाइम से इस से पहले से भी कड़े रखते आए बहुत बढ़िया तो यह कटड़ा मतलब अब गंगा सनान के लिए रेडी है बिल्कुल तो भी यह जेवडा लगाओ थोड़ा चला के भी देख लेते हैं इसे कटड़ा भी यह बिकाओ तो नहीं है दोस्तों यह कटड़ा जो है सेल में नहीं है मैं आपको शोंक के लिए दिखा रहा हूं और इस गाओं की जो रस्ता तो खूब होगा इसमें रस्ता खूब है जो च्छे दांत के हिसाब से साइज बहुत बढ़ी हाया कटड़ेगा इधर कुलो इधर कुलो इधर कुलो अच्छा इधर जावे अंदर ही हो अच्छा कोई नी कोई ने ले लो तोस्तों काफी फूर्ती और काफी गर्मी के साथ में कड़ा तयार कर लिया इनोंने लेओ लेओ कोफी बहतरीन पसूरीनों ने तीयार कर लिया राजस्थानी सिंगार बहुत ही बढ़िया तो जैसे हंडाय करो तो ज्यादे ज्यादे कितना हंडा दिया तो जैसे मतलब पिच्छा गर्मी रही बराबर गुमाते रही ठीक सा हो जाता क्योंकि दोस्तों आपके मोसम बहुत खराब रहा लेकिन फिर भी शोकिन भाई होने अपने कटड़े जो है सैट रखे और यह कटड़ा जो है काफी बहतरीन है जब यह कटड़ा सेल मायागा हम आ मोटा चोडा सीइंग है पत्ता बहुत बढ़ी हाय से साइड ही से खुल आ रहा है पर ही बहुत भ्हतरीन दोस्तों की चा कटड़ा आपके अच्छा लगा होगा गाउं भैसा है मवाना के पास में और इनके गाउ और रोडी पढ़ता है और इनके गाउं के बाहर में लग रही है काफी बहतरीन यह करड़ा हमें देखने को मिला लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं धन्यवाद जुड़े रही है देख सकते हैं सोकिन भाई बिल्कुल तयार बैठे है कि यह अभी जुड़े अभी पगए धन्यवाद जुड़े रही है